So welcome to new video, आपका welcome Mukul Teejwal की नई वीडियो के अंदर। आज हम लोग इस मैसिव बीस्ट के ऊपर एक रिव्यू करने वाले हैं, ड्राइविंग टेस्ट भी करने वाले हैं, कुछ बम्प्स पे जाके इसका सस्पेंशन टेस्ट, ये सब चीजें इस गाड़ी पे करने वाले हैं कि एंड ऑफ the day ये गाड़ी क्या जिमनी से ज्यादा कैपेबल है, क्या ये गाड़ी का लेना आपका वर्थ बनता है अगर आप डेली कम्यूट करना चाहते हो, क्या आपको इस गाड़ी की जरूरत है। तो एक बार फटाफट से ना मैं एक बार गाड़ी को आपको चलते हैं, थोड़ी सी बात करते हैं गाड़ी के बारे में। एक तो यार ये चीज मत लगाया करो कभी गाड़ी में ना। आज मैं आपको बताने वाला हूँ बेसिकली थार में और जिमनी में डिफरेंस क्या है और क्यों लोग इसको इतना ज़्यादा लेते हैं और क्या क्या दिक्कतें ऐसी हैं जो थार को कहीं ना कहीं जिमनी के फोलियो पे आके फेल कर देती है। अब जैसे देखो मैं इसको इनिशियल पे लेके चल रहा हूँ, पिकअप अच्छा है। और ये वाली पेट्रोल वाली थार है। पेट्रोल जिन लोगों को नहीं पता तो इसका माइलेज इतना कुछ खास नहीं है। सो यार जिन लोगों को नहीं पता, थार आती है आपकी पेट्रोल इंजन में और ये आपका एम स्टैलियन इंजन है महिंद्रा का, जो एम स्टैलियन पहले हुआ करता था। एक चीज के बारे में अगर मैं बात करूँ तो वो है इसके बम्पीनेस। अभी देखो थोड़ा सा ब्रेकर आएगा वहां पे और गाड़ी कैसे झूला झूलेगी, ये देखो पूरी गाड़ी ना झूला झूल जाती है हल्का सा बम्प आते ही, और ये इसकी कहीं ना कहीं एक निगेटिव चीज बन जाती है। गियर जो है इसके वो बहुत ज्यादा स्मूथ नहीं है, हल्का सा आपको डंप फील होता है गियर लगाते वक्त ना, हल्का सा कहीं ना कहीं बम्प लेती है। सीट बेल्ट की वार्निंग गाड़ी दे रही है, पहले फटाफट से सीट बेल्ट लगा लेते हैं जो कि मैंडेटरी है। देखो मैं इतने ट्रैफिक पे चल तो नहीं पा रहा हूँ उतनी स्पीड पे कि मैं आपको बता पाऊँ चीज़ें। अभी हम लोग थोड़ी सी एक बार इसको थोड़ा सा ना पुश करके देखते हैं, तो ये बड़ा इरिटेट करता है यार, ये गाड़ी में ना दिक्कत करता है, इसको मत लगाया करो, ओवरटेक्स पे बहुत दिक्कत करता है ये भाई। पुल तो मारती है ये, तकड़ा तकड़ा पुल मारती है। और ये गाड़ी साइड मिरर्स ये बिल्कुल शेप ऑफ साइज मतलब इनका बढ़िया है, आपको पीछे की विजिबिलिटी अच्छी खासी मिल ही जाती है। और थोड़ी सी अगर मैं बात करूं कि ढलके वलके टाइप में कैसी रहती है गाड़ी, तो वहाँ कहीं ना कहीं चूक जाती है गाड़ी। अब देखो जैसे मैं यहाँ पे ओवरटेक करने के लिए जा रहा हूँ तो गाड़ी आपको पूरा पुल देती है कि आप ओवरटेक जी खोल के करो। और ये पेट्रोल इंजन के साथ में ही नहीं, डीजल के साथ में भी है और पेट्रोल में भी सेम चीजें हैं ये। तो थोड़ा सा गाड़ी देती है आपको पुल ना कि आप पुल करो। विजिबिलिटी बोनट की अच्छी खासी है। ये देखो गाड़ी ने अच्छे से पुल किया, मैंने गाड़ी को हल्का दबाया और गाड़ी दब रही है। ये देखो गाड़ी चढ़ जाती है, 80-100 कब चढ़ती है आपको पता भी नहीं चलेगा। बट कहीं ना कहीं एक डिसएडवांटेज है और वो है इसके एसी की, कि एसी जब भी मैं इसका ऑन कर रहा हूँ वो दिक्कत दे रहा है। अब मैं इसके एसी को 1 पे कर देता हूँ। देखो मैंने दोबारा से इसका एसी ऑफ करके भी ऑन किया, देखो गाड़ी साइलेंट है, आपको शोर बाहर से इतना फील नहीं होता है, थोड़ा बहुत शोर आपको आ ही रहा होगा, इतना ज़्यादा नहीं आएगा। और जिमनी में तो आपको ये भी नहीं आएगा।
और अभी थोड़ी सी बात कर लेते हैं कि गाड़ी बम्प में कैसी है। मेनली देखो ये हैंडल जो है ना इसका, ये बना ही नहीं है सिटी में चलाने के लिए कि आप इसको सिटी में चलाते रहो, इसलिए तो ये बना ही नहीं है। ये बना ही बेसिकली ऑफ रोड के लिए है और ये उसका प्रोस्पेक्टिव पूरा करती ही करती है। और अभी हम शार्प टर्न्स पे देखते हैं। एक हमें यहाँ पे लोकेशन है छोटी सी, वहाँ पे एक बार गाड़ी को ले जाके देखते हैं कि गाड़ी किस तरह से ऑफ रोड में रिएक्ट करती है। गियर वैसे मैं इसके नॉर्मली लगा पा रहा हूँ, गियर में ऐसा कोई सच कोई इश्यू नहीं है। थोड़ा सा अब मैं यहाँ पे गाड़ी को लेके जाऊँगा और ये कुछ ऑफ रोड एरिया है और गाड़ी झूला तो यार देखो, ये देखो देखो झूला झूलती है गाड़ी अच्छा वाला, कोई ऐसा वो नहीं है कि कम बम्प है गाड़ी में, अच्छा खासा झूला है। इसको बॉडी रोल बोलते हैं वैसे, और हमारी भाषा में इसको झूला ही बोलते हैं कि गाड़ी झूला झूलती है अच्छा सा, है ना। तो एक तो ये चीज़ हो गई। अभी आवाज़ देख सकते हो, एक साल बाद कितनी आवाज़ गाड़ी के इंटीरियर में आई है वो आप देख सकते हो। स्टीयरिंग कांपता है, स्टीयरिंग रैक कहीं ना कहीं हल्का सा वाइब्रेशन फीड देता है आपको अच्छा खासा। और एक ये बैक कैमरा आप देख रहे होंगे, बैक कैमरा गाड़ी का काम करना उसने बंद कर दिया ओवर the time, ये भी एक दिक्कत इसमें आई है। और ये सारा वियर एंड टीयर आपको एक साल के अंदर ही मिलेगा, एक साल में कितना वियर एंड टीयर गाड़ी के अंदर आ सकता है। अब देखो मैं इसको 4 हाई में करता हूँ, जिसके लिए मुझे गाड़ी को ये देखो प्रेस करके इसको मैंने 4 हाई में कर दिया। अब 4 हाई में इमीडिएटली गाड़ी आ जाती है, एक सेकंड का टाइम लेती है, चलते चलते भी आ जाती है। जैसे गुरखा वुरखा में आपको वो दिक्कत आती है, वो उसमें नहीं आती। फटाफट से एक बार गाड़ी का पंजा देखो, 4x4 में तो ये क्या पुल मारती है। लेकिन देखो गाड़ी ऐसा झूला जैसे झूलती है ना, तो कहीं ना कहीं आप अपना कॉन्फिडेंस खो देते हो गाड़ी के ऊपर से ना, कि भाई ये गिर ना जाए इधर को या पलट ना जाए, वो कॉन्फिडेंस आपका चला जाता है कहीं ना कहीं। और अब मैं देखो यहाँ पे आपको दिखाता हूँ, जैसे मैं यहाँ पे हूँ और जस्ट यहाँ से गाड़ी हल्की सी तिरछी होगी, ये देखो हल्की सी गाड़ी तिरछी हुई और ये देखो ठीक है। सस्पेंशन बहुत ज़्यादा स्टिफ नहीं है, बहुत ज़्यादा सॉफ्ट नहीं है, आप इसको एडजस्ट कर सकते हो। जब आप एक ऑफ रोडिंग व्हीकल के साथ जा रहे हो तो वो चीज़ें एडजस्ट हो जाएगी। 4x4 में है गाड़ी, पुल मारते हैं हल्का सा, और भाई पुल बड़े कमाल का है। मैं 80 टच कर चुका और अभी मैंने पलक झपकाई ही थी, तो इतना ही डिफरेंस एक आया इस गाड़ी के अंदर। अभी एक बहुत प्यारी सी साउंड इनके एम स्टाइल इंजन में है, जैसे इंजन सीटी मार रहा हो, कुछ ऐसी साउंड है, वो भी आप देखो। अब देखो मैं स्टीयरिंग को छोड़ देता हूँ, तो देखो स्टीयरिंग कितना कांप रहा है गाड़ी का, हल्का सा बम्प फील हुआ और स्टीयरिंग गाड़ी का ऐसे ऐसे करके कांप रहा है। अभी एक चीज और है mahindra thar के अंदर, मैं आपको बताऊं, इसमें जजमेंट का सारा खेल है। इसका जो जजमेंट है ना बॉडी का, आप देख रहे होंगे तो आपको बोनट दिख रहा है गाड़ी का, हुड दिख रहा है, बट जजमेंट यहीं तक सीमित नहीं हो जाता। अभी जो प्लास्टिक्स के पार्ट है इसके आगे के, वो बहुत बाहर निकले हुए हैं बॉडी से, वो दिखते ही नहीं है कहीं से कहीं तक भी, है ना। अभी मैं देखो टर्न लेके एक बार वहां पे गाड़ी एक बार लूंगा तो आपको वहां पे समझ में आएगा कि गाड़ी कितना ज्यादा डिसबैलेंस हो जाती है। देखो मैं यहाँ पे टर्न ले रहा हूँ और गाड़ी यहाँ पे मैं दोबारा से इसको, ये लो, गाड़ी फिर से 2 हाई में है। और देखो मैं गाड़ी अब नीचे लूंगा तो थोड़ा सा आपको समझ में आएगा कि क्या ही दिक्कत है। अब देखना बॉडी रोल किसको कहते हैं वो थार बताएगी आपको, और स्मूथनेस किसको कहते हैं वो आपको जिमनी बताएगी। ये देखो गाड़ी एकदम धड़ से करके उतरती है, मतलब बेसिक चीजों के बारे में आप जब देखोगे ना, गाड़ी जब धड़ से करके ऐसे उतर रही है। अब देखो मैं गाड़ी को बैक गियर में लेके जाता हूँ और ये देखो मतलब कितनी ज्यादा गाड़ी हिल रही है, वो आप महसूस करो। सो अभी मैं गाड़ी को थोड़ा सा अप हिल की तरफ लेके चलता हूँ। मैं फिलहाल क्लच यूज करूंगा गाड़ी का, और गाड़ी बहुत अच्छे से वैसे जा रही है फिलहाल। और ये आ गया इसका मेन बम्प, और यहाँ पे मुझे एक्सेलेरेटर करना तो पड़ता है, जो मुझे जिमनी में भी करना है तो मुझे इसमें भी करना पड़ता है। और गाड़ी थोड़ा सा स्ट्रगल देखो पेट्रोल वेरिएंट में करती ही करती है, थोड़ा सा स्ट्रगल करती ही करती है गाड़ी, ऐसा कुछ नहीं है सच की गाड़ी स्ट्रगल नहीं करती है। और अब हम वापस से ऊपर आते हैं। वीडियो के मिड में अब थोड़ी सी बात कर लेता हूँ नेगेटिव पॉइंट्स के ऊपर। क्या क्या चीज़ें ऐसी हैं जो आपको एंड ऑफ the day या फिर एक साल के अंदर ज़्यादा कॉस्ट करने वाली है। ये पूरा का पूरा जितना भी इसका प्लास्टिक वाला पोर्शन है, एक साल के बाद ये ख़राब हो जाता है। हालत आप इसकी देख सकते हो, ये सारा भी डल पड़ जाता है। ये पहला इस गाड़ी का सबसे बड़ा मेजर निगेटिव है। इसको रिप्लेस कराने की कॉस्ट आपको 1.5 से 2 लाख रुपए पड़ती है। ये आपकी जेब पे भारी पड़ने वाला है। तो 1.5 साल के बाद आपको गाड़ी पुरानी लगनी शुरू हो जाएगी। उससे बड़ी चीज़ है, इसमें एंट्री करने के लिए मुझे बहुत ज़्यादा स्ट्रगल जो करनी पड़ती है। यहाँ पे कोई भी हैंडल नहीं मिलता मेरे को पकड़ने के लिए, जिसको पकड़ के मैं अंदर जा सकूँ। ऐसे मेरे को स्ट्रगल ये स्टीयरिंग पकड़ के और ऐसे ही करनी पड़ती है, और फिर ऐसे मेरे को खिसक के अंदर जाना पड़ता है। तो ये एक मेजर स्ट्रगल पॉइंट है इस गाड़ी में घुसने का।
रियर सीट एक्सेस आप इसका इस साइड से कर ही नहीं सकते हो। कैसे? नाउ मैं आपको दिखाता हूँ एक बार गाड़ी का बैक सीट एक्सेस करके कि कितना स्ट्रगल मेरे को करना है। सीट इसकी यहाँ पे होती है, मेरे को उसको आगे पहले पुश करना पड़ता है और ये इतना स्पेस मेरे को मिल जाता है। यहाँ पे पकड़ने के लिए एज सच कोई हैंडल नहीं है, बस ये वाला हैंडल मैं यूज कर सकता हूँ। गाड़ी पे जैसे मैं चढ़ता हूँ ना, ये देखो ये इसके मुड़ गए, देखो ये इतने सॉलिड नहीं है जितना हम लोग इनको समझते हैं। ये मुड़ गए और यहाँ से फिसलने का खतरा मेरा बढ़ गया। अब बात करता हूँ अंदर जाने की, तो अंदर जाने के लिए मेरे को एक पैर यहाँ रखना है और अभी भी ये देखो, और now I can access. और अभी मैं इसको पीछे करने के लिए मेरे को बहुत आगे झुकना पड़ेगा और अब मेरे पैर जो हैं वो फंस चुके हैं इसमें। अब बाहर आने के लिए एक बार दिखा देता हूँ कि बाहर आने के लिए कितना स्ट्रगल मेरे को करना पड़ता है। I am a 6 feet guy और मेरे को <clears throat> shit, देखो मेरे को कैसे कैसे निकलना पड़ता है। और क्योंकि हाथ एक्सेस नहीं हो पाते हैं, अब विंडो खुलेगा, फिर से सीट आगे करनी पड़ेगी। स्पेस देखना आप कितना कम है यहाँ पे जाने के लिए, देखो। सो आज की वीडियो में यार इतना ही था और आज की वीडियो में आपको पता चल ही गया होगा कि महिंद्रा की थार आपको ओवर the time कितना कॉस्ट कर सकती है या फिर आपके जेब पे कितना भारी पड़ सकती है। जिन लोगों को पर्सनल ये गाड़ी फेवरेट है वो थार ले सकते हैं, बट ओवर the time इसमें ऐसा कुछ नहीं मिलता है जिसके ऊपर आप केवल और केवल एक थार को चॉइस बना लो। एज सच ऐसा कुछ नहीं मिलता है। स्पेस के मामले में गाड़ी इतनी अच्छी नहीं है, बस एक टोरे टाइप में अगर आप गाड़ी लेना चाहते हो तो गाड़ी आपके लिए है। कलर स्कीम ब्लैक ही चलेगी इसमें। तो ठीक है, आज की वीडियो को एंड करते हैं। Thank you so much हमारी वीडियो को देखने के लिए। हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब कर देना और लाइक कर देना वीडियो को हमारी। कमेंट करके बताना जरूर कि आपका क्या ओपिनियन है थार वर्सेस जिमनी के बारे में। Thank you so much आप सभी का।